हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए video में। तो दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको इंस्टाग्राम के बारे में बताने वाला हूँ। बताने वाला हूँ कि आप इंस्टाग्राम के स्टोरी को अपने whatsapp status में कैसे लगा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ से इंस्टाग्राम को ओपन कर लिया है और यहाँ से हम स्टोरी पे क्लिक करते हैं। अगर हम शेयर टू पे क्लिक करेंगे, इसके बाद व्हाट्सएप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से स्टेटस में लगाएंगे तो यहाँ पे हमारा स्टोरी नहीं, सिर्फ स्टोरी का लिंक यहाँ पे आ रहा है, जिसे अगर हम व्हाट्सएप में शेयर कर देते हैं हमारे स्टेटस में सिर्फ लिंक दिखाएगा और बहुत ही कम चांस है कि रील पे कोई क्लिक करके इंस्टाग्राम में जाके आपका स्टोरी देखेगा। इसलिए मैं आपको बताने वाला हूं कि जो इंस्टाग्राम में स्टोरी है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फ़ोटो है और एक सॉन्ग लगाया हुआ है, इसी को कैसे आप अपने whatsapp status में लगा सकते हैं। तो instagram story को अपने whatsapp status में लगाने के लिए आपको इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद शेयर टू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको कॉपी टू क्लिपबोर्ड पे क्लिक कर लेना है। यहाँ से हमारा स्टोरी का जो लिंक था वो हमने कॉपी कर लिया है। इसके बाद सिंपली आपको गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है इंस्टा डी पी और Insta D P dot I O पे चले जाना है। यहाँ से आप इंस्टा स्टोरी डाउनलोडर पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो भी लिंक आपने कॉपी किया था उसे आपको यहाँ पे पेस्ट करके गेट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए हमारा यहाँ स्टोरी आ गया है। आपको सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है और डाउनलोड पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ से हमारा डाउनलोड भी हो गया। इसके बाद सिंपली आपको व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है, then status में जाना है और यहाँ पे टैप टू ऐड स्टेटस पे क्लिक करना है। देखिए अभी हमने जो डाउनलोड किया था वो यहाँ पे आ गया है और देखिए इसका music भी आ रहा है। इसके बाद आप डायरेक्टली अगर इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो स्टेटस है वो व्हाट्सएप में लग जाएगा। इस तरह से आप instagram story को अपने whatsapp status में लगा सकते हैं।